Hello learners, welcome to channel. A K T U के रिजल्ट में C P, P C P, double X, fail, absent, I N C, U F M, A B, ये कई सारे रिजल्ट स्टेटस हैं जो कि ए के टी यू के रिजल्ट्स में शो होते हैं स्टूडेंट्स की मार्कशीट में। तो इनका क्या मतलब होता है उसके ऊपर वीडियो बना हुआ है, आप पूरा जो है डिटेल वहाँ से देख सकते हैं। इस वीडियो में बात करेंगे कि ऑडिट वन क्लियर या audit two clear, not clear क्या मतलब होता है। तो कई सारे कोर्स में कुछ पेपर्स जो होते हैं वो non Credit course होते हैं, यानी कि उनके मार्क्स आपके रिजल्ट में नहीं जुड़ेंगे, आपके परसेंटेज में या जो सी जी पी होता है उसमें ऐड नहीं होते, वो बस आपको खाली पास करने होते हैं। तो वो non Credit course होते हैं, उनका कोई क्रेडिट नहीं होता, लेकिन उनको पास करना ज़रूरी है। और अगर आप उनको पास नहीं करेंगे तो फिर आपको डिग्री अवार्ड नहीं होगी। तो non Credit course जो होते हैं वो audit course compulsory audit C A लिखा होता है, कंपलसरी ऑडिट पेपर्स होते हैं और उनको आपको पास करना ज़रूरी होता है, बिना पास के उनको आपको डिग्री नहीं मिलेगी। उनके मार्क्स आपके परसेंटेज में सी जी पी में नहीं जुड़ेंगे, लेकिन उनको आपको पास करना जरूरी होता है। तो इसी तरीके से हर सेमेस्टर में जो है कुछ ना कुछ आपको ऑडिट पेपर्स मिल जाते हैं, जैसे कि ह्यूमन वैल्यू जो है एमबीए में पहले ऑडिट पेपर होता था, इसी तरीके से B.Tech में K N C three zero one होता है कंप्यूटर सिस्टम सिक्योरिटी, या K N C four zero two हो गया, पाइथन प्रोग्राम हो गया। तो ये क्या है, ऑडिट पेपर यानी non Credit course है, इनके मार्क्स आपके सब्जेक्ट में नहीं जुड़ेंगे, लेकिन इनको आपको पास करना जरूरी है। तो अगर आपके रिजल्ट में ऑडिट वन क्लियर या ऑडिट टू क्लियर्ड दिखा रहा है तो इसका मतलब कि आप वो पास हो चुके हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इनका स्टूडेंट रिजल्ट है K N C three zero one computer system security, ये सी ए, सी ए मतलब कि कंपलसरी ऑडिट पेपर है। यहाँ पे ये जो है ब्लू कलर में टिक है, तो यानी ये पास हैं, ये फेल नहीं है, इन्होंने क्लियर कर लिया है सब्जेक्ट। यहाँ पे देखिए ऑडिट वन क्लियर लिखा गया है, तो यहाँ पे ये जो है इन्होंने ऑडिट पेपर जो होता है non Credit course वो उन्होंने क्लियर कर लिया है, इनको डिग्री मिलने में कोई दिक्कत नहीं होगी। वहीं पर अगर ये ऑडिट वन नॉट क्लियर्ड होता तो फिर इनको दिक्कत होती, तब इनको आगे चल के इस सब्जेक्ट में बैक पेपर भरना पड़ता और दोबारा से इसका एग्जाम देना पड़ता और उसको क्लियर करना पड़ता। अगर ऑडिट वन ऑडिट टू जो भी ऑडिट है वो क्लियर्ड है, इसका मतलब कि आप पास हो चुके हैं। अगर ऑडिट वन या ऑडिट टू नॉट क्लियर है यानी कि आप जो है उसमें बैक आई है, आपको दोबारा से उसको कैरी ओवर एग्जामिनेशन देकर उसको पास करना होगा। तो होप कि आपके डाउट क्लियर होंगे। Wish all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thank you.